उत्रप्रदेश में लगातार क्राइम के ग्राफ बढ़ता ही जा रहा है जिसको लेकर विपक्ष सत्ताधारी पार्टी पर जम कर निशाना साथ रहा है आज मुरादाबाद के कलेक्टेट सभागार में समाजवादी के कारे कर टाउनी जिला अधिकारी को ग्यापन सोपा और भारती जिनता पार्टी पर जम कर निशाना साथा वही मुरादाबाद सांसर डॉक्टर स्टी हसन ने जम्मू कश्मीर से धारा 371 हटनी चाहिए की बात कही दरसल सपा सांसर धारा 370 को वापस लाने पर फारुक अब्दुल्ला और महबुबा मुफ्ती द्वारा बनाए गए एलाइंस पर पूछे गए सवाल का जवाब दे रहे थे उन्होंने सीदे तोर पर कहा कि जब 370 हटाई जा सकती है तो 371 क्यों नहीं वही आसाम सरकार द्वारा सरकारी मदर से बंद करने पर बोले कि देखे यह उनका वही नफरों तो भरी सोधागरी करने वाला एजेंडा है भाजपा की तरह फिशारा करते हुए कहा कि इन्हें मालूम है कि अब भिहार में चुना होने जा रहे हैं तो उन्होंने यह राग अलापना शुरू कर दिया है उन्होंने यह भी कहा कि एस फिर से वही घिसे पिटे फोर्मूले लेकर आए हैं जिससे की मुसल्मानों को अलग किया जा सके इनके मनसूबे काम्याव होने वाले नहीं हैं वहीं कॉंग्रेसी नेता शशी थुरू द्वारा पाकिस्तान में दिये गए बयान पर पूछे सवाल पे सपासांसद डॉक्टर स्टी हसन ने यह कहा कि अपने आपको अलग कर लिया कि इसका जवाब तो वही दे सकते हैं दरसल आज प्रदेश के सभी जन्पदों के मुख्यालों पर सपा का विभिन मांग को लेकर विरोत परदर्शन चल रहा है इसे में शामिल होने के लिए सपासांसद डॉक्टर स्टी हसन मुरादाबाद कलेक्टेट पहुँचे थे इस तरीके से कभी भी किसी का कतल हो जाता है मेरी विधान सभा में आप देखिए परसों एक अटेक होता है एक महिला चोर भी साथ में थी उसने मेरी विधान सभा के एक चंदरवनसी पर गोली चलाई आज उसकी मौत हो गई कोई पुरसाने हाल नहीं है गम और डर का देश्चत का महौल पैदा हो चुका है मुझे लगता है कि आप हालात अच्छे नहीं है अब आप देखिए रोड पर इसकदर भुगमरी हो चुकी है इसकदर किसान परेशानी की तरफ बढ़ चुका है कि आत्मदा और आत्मत्या कर रहा है तो मैं हम पूरी टीम मानि राष्ट अधग जी के नेतरेत में आज यहां ग्यापन देने आये हैं और योगी साहब जो बाबा है उनको मठमी भेज देना चाहिए यह सरकार बरखास हो जानी चाहिए और यह सरकार को पूरी तरीके से फेल हो गई है यह जो लोग यहां पर नारे बाजी कर रहे हैं यह इसलिए कर रहे हैं कि सरकार पूरी तरीके से खत्म हो चुकी है क्राइम क्यूंकि आप तो मीडिया हैं आपको पता है आप देखिये चाहें दलित महिला हो चाहें कोई और मामला हो यहां बेखौफ गुंडे बिल्कुल इस तरीके से फिरेन को कोई मतलब नहीं है यहां पर तो एक तरीके से गुंडा राज नहीं हो गया यहां तो अगोशित एमर्जेंसी लागू है लोगों के अंदर धहशत का ऐसा माहौल है कि लोग बरदाश्टी नहीं कर पा रहे लोग बरदाश्टी नहीं कर पा रहे कि कहें किस से अपनी बात जिस से जाके कहते हैं उनकी कोई सुनने के लिए तयार नहीं है किसी इस तरफर भी किसी आदमी की कोई सुनवाई नहीं हो रही विकास तो खत्म हो चुका है, सम्मान खत्म हो चुका है, मान खत्म हो चुका है, बस डर का महौल है, किसान परिशान, रोजगार परिशान, हमारा बच्चे परिशान, नौजवान परिशान, वेपारी परिशान, हर अगवर परिशान, बस इनके पास तो कुछ और नहीं है, य ये सरकार तत्काल प्रिभाव से बरखास्त होनी चाहिए हैं इसी हमने अभी मांग की है आज बेहन बेटियों की इज़त का सवाल है दलीतों की इज़त का सवाल है और अपराद इस बेटों पर हो रहा है कि इससे इंसानियद सरमशार हो रही है अपराद हो जाए ठीक है लेकिन अपरादियों को बचाने के काम होने लगें तो ये सरकार की बहुत बरी नाकामी है इसी एक खिलाफ हम लोगों नायो ग्याबन दिया है कि अपरादियों पर कड़ी से कड़ी कारवाई हो और पिर देश के अंदर खानून का राज नाफिज हो देखिए ये वही एजंडा है नफरतों की सौधागरी करने वाला हिंदुस्तान की उस तहजीब को जो प्यार महबत की तहजीब है थी हमारे हिंदु-मस्लिम इत्थाद की तहजीब थी तूंकि इन्हें मालूम है कि बिहार के चुनाओं होने जा रहे हैं अब ये वही घिसे पिटे फार्मूले स्तमाल कर रहे हैं कि किस तरह से मुसल्मानों की दिलाजारी हो और इनको वोट मिले लेगिन अब ऐसा होने वाला नहीं हिंदु भाई और मुसल्मान भाई साथ मिलकर इस देश को उन्होंने बनाया है और आग भी बनाते रहे हैं हम यह मानते 370 हटी है को 371 भी हटनी चाहिए थी वो क्यों नहीं हटाएगे यह उनी सब पूछिए मेरा में से नहीं है ऐसी ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को खिलिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट एंटरप्राइब